Hello friends, welcome back to my channel my baby care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। फ्रेंड्स, जब आपका बेबी धीरे धीरे बड़ा होता है तो उसमें कई तरह के नए चेंजेस आते हैं और उन्हीं चेंजेस में से एक चेंज होता है बच्चों के दांत आना। बच्चों के दांत जो है छः से आठ महीने की उम्र में आने लग जाते हैं और शुरुआत में नीचे के दो दांत आते हैं और फिर ऊपर के दो दांत और फिर साइड के दांत धीरे धीरे करके आते हैं। कुछ बच्चों के दांत छः महीने से पहले भी आ जाते हैं, तो ये भी नॉर्मल चीज़ है, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। पर कुछ पेरेंट्स की ये क्वेरी थी कि हमारा बेबी जो है अब नौ दस महीने का भी हो गया है या फिर कुछ के बेबीज़ जो है एक साल के भी हो जाते हैं, पर उनके एक भी दांत नहीं आता है। तो उनको थोड़ा टेंशन जाती है सोच के कि हमारे बेबी के साथ ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि ज़्यादातर बच्चों के दांत छः से आठ महीने की उम्र में आ जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि बेबीज़ के दांत देरी से क्यों निकलते हैं, क्यों नहीं आते हैं और साथ ही साथ अगर आपके बेबी के दांत निकलने में देरी हो रही है तो आपको क्या करना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो पहले हम बात करेंगे कि बच्चों के देरी से दांत निकलने के पीछे क्या कारण हो सकते हैं। फर्स्ट देखिए, जेनेटिक भी ये चीज़ हो सकती है, यानी कि अगर आपके घर में पहले भी लोगों के दांत जो है देरी से निकले हैं तो ये भी एक रीज़न हो सकता है कि आपके बच्चे के दांत भी देरी से निकल रहे हों। तो आप अपने घर में जो आपके फैमिली मेम्बर्स हैं, जो आपके पेरेंट्स हैं, उनसे पता कर सकते हैं कि क्या आपके दांत भी देरी से निकले थे। तो तो ये एक पहला कारण हो सकता है जिसकी वजह से आपके बच्चे के दांत लेट निकल रहे हैं। नेक्स्ट देखिए कि कुछ पेरेंट्स जो हैं बच्चे को अगर प्रॉपर डाइट नहीं देते हैं या फिर वो एक ही चीज़ को खिलाते रहते हैं, उन्हें मल्टीपल जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो बच्चे को नहीं मिल पाते हैं जो कि उनकी बॉडी के लिए ज़रूरी है, उनके ओवरऑल ग्रोथ के लिए ज़रूरी है, तो इसकी वजह से उनके ग्रोथ जो है ठीक से नहीं हो पाता है और इस वजह से भी बेबी के दांत देरी से निकलते हैं। जिन बच्चों में विटामिन ए और विटामिन डी की कमी होती है उनके दांत भी देरी से निकलते हैं। देखिए, विटामिन ए और विटामिन डी बच्चों की हड्डियों यानी बोन्स और दांतों के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। अगर बच्चों के शरीर में इन दोनों चीज़ों की कमी होती है तो बच्चे के दांत देरी से निकलते हैं और अगर दांत निकलते भी हैं तो वो ठीक तरह से नहीं निकलते हैं। कुछ बेबीज़ की बॉडी में जो है थायराइड, पैराथायराइड और जो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है उनमें कोई ना कोई कमी रह जाती है और जिनकी वजह से जो हार्मोन्स इन ग्लैंड से रिलीज़ होने चाहिए थे उनमें भी कमी रह जाती है और जिससे बेबी के दांत देरी से निकलते हैं। इसके अलावा ये भी देखा गया है कि जो बेबीज़ ज़्यादा बीमार रहते हैं और जिनकी इम्यूनिटी जो है वो कम होती है उनमें भी जो दांत हैं वो देरी से निकलते हैं। अगर आपके बेबी के जबड़े पर या फिर मसूड़े यानी गम्स वाले एरिया में कभी कोई चोट लग जाती है तो उनके इस एरिया में जब चोट लगने की वजह से भी कई बार बच्चों के दांत जो हैं वो देरी से निकलते हैं। कई बार बच्चों के जो होंठ यानी लिप्स और जो तालू वाला एरिया है वो बाय बर्थ ही जो है कटा हुआ होता है और जिसकी वजह से भी कई बार बच्चों के दांत देर से निकलते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो सारे कारण थे जिनकी वजह से जो है बच्चों के दांत कई बार देरी से निकलते हैं। अब आपको बताते हैं ऐसी कुछ चीज़ें जिनका अगर आप ध्यान रखेंगे तो बच्चे के दांत जो हैं वो टाइम से आएंगे।
पहली चीज़ देखिए कि आपको अपने बच्चे की डाइट पर पूरा ध्यान रखना चाहिए। बच्चे को एक अच्छी डाइट दें और साथ ही साथ बच्चे को जो है विटामिन ए और विटामिन डी वाली चीज़ें भी ज़रूर खिलाएं। बच्चे को दूध और दूध से बनी हुई चीज़ें दें। विटामिन डी के लिए आप बच्चे को सुबह की धूप दिखा सकते हैं, अ, मतलब बहुत तेज़ धूप में लेके नहीं जाना, जो सुबह के सात से आठ वाली धूप होती है वो बच्चे को दिखाएँ, तो इससे बच्चे की बॉडी में अच्छा विटामिन डी बनेगा और इससे बच्चे के दांत टाइम से आएंगे। अगर आपका बेबी जो है मुंह में उंगली या फिर अंगूठा देता है तो आप उसकी इस आदत को भी छुड़वाएं, इससे भी आपके बच्चे के दांत जो हैं वो टाइम पर आएंगे। आपको अपने बेबी के ओरल हाइजीन का भी ध्यान रखना चाहिए, यानी कि बच्चे के मुंह और जो उसके गम्स हैं, मसूड़े हैं, उनको प्रॉपरली आप डेली क्लीन करते रहें, क्योंकि जब मुंह की सफाई ठीक से नहीं होती है तो इस वजह से भी कई बार बेबीज़ के दांत देरी से आते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप ये सारी चीज़ें करते हैं उसके बाद भी आपके बेबी के दांत जो है लेट हो गए हैं, एक साल डेढ़ साल का बच्चा हो गया अभी तक दांत नहीं आए हैं, तो इस केस में आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए और डॉक्टर जो भी चीज़ आपको बताते हैं या फिर कोई मेडिसिन देते हैं तो आपको वो बेबी को देनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, यही था हमारा आज का वीडियो। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। हम आगे भी आपके लिए ऐसे ही videos लाते रहेंगे। हमारे चैनल की videos अगर आपको पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.